Assalamualaikum आज की इस वीडियो में मैं आपको Vectors को Solve करना से कहूंगा Calculator की मदद से यानि Vectors को कैसे Solve किया जाता है Cross Product कैसे लेते हैं और Dot Product कैसे लेते हैं तो Cross Product निकालने का थरीका तमाम लोगों ने सीखा होगा हमारे पास दो Vectors होते हैं Vectors A और Vector B इन दोनों Vectors को आप Solve करते हो Determinant Method से सारे Steps करते हो और आपके बास Cross Product का अंसर आ जाता है 10i plus 3j plus 11 के यह सिंपल सा एक अंसर आ गया अक्सर इस्ट्रेंट्स इसमें Mistake करते हैं क्योंकि सिफ Plus और Minus के Change की वाज़े से Answer Totally Different हो जाता है अब इसको आप Calculator से कैसे Solve कर सकते हो Seconds के अंदर तो मैं आपको Solve करना सिखा हूँ मैंने Calculator Open किया अब Calculator में सबसे पहले आप Mode का Button Press करोगे Press करने के बाद आपको Vectors में जाने तो Vectors आपको नज़र आ रहा है 8 नमबर पे आपने 8 प्रेस किया अब आपको Vector A चाहिए था तो Vector A लिखा बना दार रहा है 1 पे तो आपने 1 प्रेस कर दिया अब Vector A में देखो आप 3 चीज़े है I, J और K तो 3 चीज़ों के लिए 1 लिखा हुआ तो आपने फिर 1 प्रेस कर दिया अब Vector A की Values रखो आप सबसे पहले है 2 इस एकपल टू माइनस 3 है तो माइनस 3 रखा इस एकपल टू अफिर लिखा हुआ है माइनस के माइनस के का मतलब होगा माइनस 1 इस एकपल टू यह आपने सेफ किया Vector A एसी का बटन्ट प्रेस किया अब आपको Vector B चाहिए तो Vector B का तरीका थोड़ा सा different आप shift दबाके 5 प्रेस करोगे आप देखोगे 5 पे Vector लिखावा नजर आ रहा है अब Vector B करने के लिए पहले Dim प्रेस करोगे Dim के अंदर से आप उसकी memory में values को change करते हो तो मैंने Dim प्रेस किया Vector B चाहिए था तो Vector B 2 पे लिखावा नजर आ रहा है 2 प्रेस किया अब Vector B भी तीन चीज़े है I, J, K तो मैंने 1 प्रेस कर दिया अब Vector B की value रखोगे I लिखावा यानि 1 इस एकपल टू 4 J लिखावा यानि 4 और माइनस 2 के लिखावा यानि कौन माइनस 2 ये मेरे पास दोनों Vector सेव होगा अब आपको Cross Product चाहिए था तो Cross Product निकालना सिखा रहा हूँ तमाम लों जरा सीचिएगा Shift दबा के 5 प्रेस किया Vector A लिखावा नजर आ रहा है 3 पे तो आपने 3 प्रेस कर दिया अब Cross चाहिए था तो मैंने Cross का Sign लगाया अब Vector B चाहिए फिर दुबारा Shift दबा के 5 प्रेस करोगे Vector B लिखावा नजर आ रहा है 4 पे तो मैंने 4 प्रेस कर दिया Vector A Cross Vector B इस एक पड़्डू दबाऊं हो तो यह मुझे सिखाता हूं dot product को solve करने का तरीका यही दो वेक्टर मेरे पास इन दुनों का dot product आप लेते हो A dot B answer solve करोगे answer आएगा minus A अब इसको भी calculator से आप solve कर सकते हो जरब सीखिए का तमाम लोग यह मेरे पास calculator मुझे A dot B चाहिए Shift दबा के 5 प्रेस किया vector A तो vector A लिखा हो है 3 पे vector A आगया अब dot लगाने तो dot लगाने का तरीका shift दबा के 5 प्रेस करोगे dot लिखा हो है 7 नंबर पे तो 7 प्रेस कर दिया अब vector B चाहिए फिर दुबारा shift दबा के 5 और vector B आजाएगा किसी ओपर 4 के ओपर A dot B इस एक प्रडू दबाया तो answer आजएगा मेरे पास क्या minus A तो यह तरीका था मेरे पास cross product dot product निकालने का अगर यह आपको वीडियो पसंद आए तो subscribe लाजमी कीजिएगा साथ साथ facebook पेज़ पे लाइक भी कीजिएगा तमाम लोग अपना खेर लखिएगा अल्हाफिश